अस्सलाम वालेकुम। कोई साइंसदान कितना बड़ा या कितना छोटा होता है, आज इस लेक्चर में हम यही देखने वाले हैं। मेरा नाम है डॉक्टर मोहम्मद अम्मार तुफैल और आज day three of scientific writing mentorship program के अंदर मैं आपको खुश आमदीद कहता हूँ। So let's jump into it. क्योंकि ये हमारा scientific writing का छह माह का प्रोग्राम है, आज हमारा है day three of this scientific writing program और आज का जो टॉपिक है वो ये है कि कौन बड़ा और कौन छोटा साइंटिस्ट होता है। छोटा बाय द वे कोई भी नहीं होता, सब बड़े होते हैं, बट एक मैट्रिक होता है मेजर करने का कि कौन कितना बड़ा साइंसदान है। How to measure the scientific capabilities, ये आज का हमारा टॉपिक है। जैसा कि पिछले लेक्चर्स में मैंने आपको बताया कि scientific writing के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि आप अपने पेपर्स पब्लिश करें और ऑब्वियसली जितने ज़्यादा पेपर पब्लिश करेंगे उतना बड़ा साइंसदान कोई होता है। फॉर एग्जाम्पल आपने देखा होगा कि आपकी यूनिवर्सिटी के अंदर प्रोफेसर जो हैं वो अच्छे खासे पेपर्स पब्लिश करते हैं और जो जितने पेपर्स ज़्यादा अच्छे पब्लिश करता है उनका उतना बड़ा नाम होता है उस फील्ड में, उतनी बड़ी फंडिंग उनके पास होती है और उतनी बड़ी वो कोई ना कोई इनोवेशन अपने फील्ड के अंदर करते रहते हैं। फिर एक और फैक्टर होता है जिसके ऊपर डिपेंड करता है कि कौन कितना बड़ा साइंसदान है, वो होता है impact factor of the journals. Journals क्या होते हैं? जैसे डिफरेंट पब्लिकेशन कंपनीज होती हैं, वो जब कोई पेपर पब्लिश करते हैं तो कौन कितना उस पेपर को पढ़ रहा है, यानी कि उस पेपर की रीच कितनी है और कौन कितना उस पेपर को एज ए रेफरेंस कोट कर रहा है इन डिफरेंट थिंग्स, उसकी बेस पे जर्नल्स का इम्पैक्ट फैक्टर और साइटेशन स्कोर डिसाइड होता है। मैं एक मिसाल देता हूँ, pakistan के अंदर कितने न्यूज़ चैनल है और इनकी टीआरपी या रेटिंग जो होती है वो डिपेंड करता है कि कितनी आवाम उन्हें देख रही है। इसी तरीके से यूट्यूब के ऊपर कितने लोग किसी को देख रहे हैं या किसी के कितने सब्सक्राइबर्स हैं, ये डिपेंड करता है आपके कंटेंट के ऊपर और उसकी रीच के ऊपर। यानी कि pakistan के अंदर जो बड़े यूट्यूबर हैं उनके बड़े सब्सक्राइबर्स होते हैं, जो छोटे यूट्यूबर हैं मेरे जैसे उनके कम सब्सक्राइबर्स होते हैं और कम व्यूज आते हैं। लेकिन ऑन दी अदर साइड काम नहीं रुकना चाहिए। इसी तरीके से साइंसदानों के सब्सक्राइबर्स तो नहीं होते, बट दे हैव साइटेशन या they have some papers in big journals जहां पे लोग उन्हें पढ़ते भी हैं, सुनते भी हैं, डाउनलोड भी करते हैं उनके पेपर को और उनको रेफरेंस करके साइट भी करते हैं, यानी दलाइल देते हैं उनके पेपर्स के थ्रू। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट एक मैट्रिक होता है जिसको हम impact factor of the journal कहते हैं या साइंटिफिक साइटेशन स्कोर बोलते हैं। And then you have research likeability. For example COVID nineteen vaccine के ऊपर जिन्होंने रिसर्च की थी इनकी साइटेशन तो बहुत कम हुई, बट इतनी बड़ी पब्लिकेशंस इनकी गई हैं। पब्लिकेशन से मुराद ये है कि जो उन्होंने काम किया था वो फील्ड के अंदर बहुत सराहा गया और इन्होंने अच्छा खासा पैसा कमाया। अगर आपको नहीं पता तो जर्मनी की जीडीपी के अंदर फाइजर यानी कि बायोएनटेक की कंपनी जिसने फाइजर की वैक्सीन बनाई थी, अच्छा खासा पैसा इन्होंने बना के दिया है। और around I think so COVID nineteen के दौरान तकरीबन 10 से 25% का जीडीपी के अंदर इसका शेयर था। I am not really correct in that, आप अपनी फिगर्स को कंफर्म कर सकते हैं, but on the other side अच्छा खासा शेयर था। एक वैक्सीन एक कंट्री की अच्छी खासी जीडीपी के अंदर कंट्रीब्यूट कर गई। अब अगला होता है जनाब साइटेशन, जो मैंने पहले भी बताया, जैसे यूट्यूब के सब्सक्राइबर्स होते हैं इसी तरह हर पेपर्स का साइटेशन स्कोर होता है। And then you have social impact, यानी कि जो आप रिसर्च करके हैं उसका सोशल इंपैक्ट क्या है। इसकी बहुत ही अच्छी एग्जांपल मैं आपको देने वाला हूँ, चैट जीपीटी। कितनी बड़ी रिसर्च हुई, कितना अच्छा लार्ज लैंग्वेज मॉडल आया कि इसने गूगल को डिसरप्ट कर दिया। इवन दो उन दिनों जब चैट जीपीटी लॉन्च हुआ था, ओपन एआई का स्टॉक, ओपन एआई का स्टॉक सबसे ऊपर जा रहा था And then you had Google and some other in large language model industry. इसी तरीके से जब भी आप कोई ग्राउंड ब्रेकिंग रिसर्च करते हैं और उसका सोशल इम्पैक्ट ज़्यादा होता है तो आपके पास अच्छी खासी उस रिसर्च की मांग होती है। लार्ज लैंग्वेज मॉडल में गूगल का जेमिनाई आ गया, फिर आपके पास फेसबुक का एलएलएम जो है वो लेमा टू आ गया, लेमा इंडेक्स आ गया, there are many other models out there. लेकिन चैट जीपीटी का नाम हर किसी को पता है, खासतौर पे रिसर्च के अंदर अच्छा खासा पता है। सो जस्ट इमेजिन कि उन्होंने रिसर्च का इतना बड़ा सोशल इम्पैक्ट क्रिएट किया उनकी रिसर्च ने कि इस वक्त वो रिसर्च की वजह से अपना नाम कमा रहे हैं और पैसे कमा रहे हैं। ऑब्वियसली जब नाम होता है तो पैसा साथ ब साथ साइड बाय साइड आता जाता है। वो किसी ने कहा था ना कि काबिल बनो पैसा पीछे पीछे आता जाएगा। ऑब्वियसली इसी तरीके से काबिल रिसर्च करें, आपके पीछे पीछे पैसा भी आएगा, प्रोजेक्ट्स भी आएंगे, फंडिंग भी आएंगे और आपका नाम भी होगा, आपके कंट्री का नाम भी रोशन होगा। इसी तरीके से रिसर्च के अंदर नोबेल प्राइज अगर किसी ने विन किया, इवन दो उनकी साइटेशन कम है या ज़्यादा है, उनका नाम अच्छा खासा होता है। ख़ास तौर पे मैडम मैरी क्यूरी, अगर आपको नहीं पता तो उन्होंने दो नोबेल प्राइजेस विन किए थे। इसी तरीके से there are different other scientist जिन्होंने नोबेल प्राइज विन किए हैं और उनका नाम दुनिया में अभी तक चल रहा है। ख़ास तौर पे आइंस्टाइन को सब कुछ जानते होंगे, सब लोग जानते होंगे। और ऑब्वियसली आइंस्टाइन का नाम जो है क्यों है, क्योंकि उन्होंने थ्योरी ऑफ जनरल रिलेटिविटी दी थी, यानी कि उन्होंने एक और इक्वेशन बताई थी E is equal to M C square, और उसके ऊपर दुनिया में बहुत इनकलाब आए हैं, पॉजिटिव या negative, we are not talking about that, but on the other side उन्होंने ऐसा काम किया जो दुनिया में अभी तक चल रहा है। इसी तरह न्यूटन का नाम है, there are many other scientist out there जिनका नाम अभी तक कायम व दायम है। ऑब्वियसली pakistan के अंदर साइंटिस्ट को इतनी कोई तरजीह नहीं दी जाती, but on the other side we are still doing our part, और हमें अपनी तरफ से सर झुका के मेहनत करते रहना चाहिए, बाकी रिवॉर्ड अल्लाह ताला की ज़ात ने देना। And then funds available to conduct research, ये भी एक मैट्रिक है कि किस प्रोफेसर या किस साइंटिस्ट के पास कितने फंड्स हैं। जितने फंड्स ज़्यादा होंगे इसका मतलब है कि उस साइंटिस्ट या उस ग्रुप की रिसर्च बहुत टॉप नॉच की हो रही है। ऑब्वियसली जब किसी ने पैसा देना होता है ना किसी लैब को कि रिसर्च कंडक्ट करें, तो वो पहले चेक करते हैं कि आपका मेयार क्या है, आपके लिखने का स्टाइल कैसा है, आपकी रिसर्च की क्रेडिबिलिटी कितनी है, and then they pay you. अगर किसी फंडिंग एजेंसी ने आपको मिलियंस ऑफ डॉलर्स दे दिए, इसका मतलब उन्होंने आपको एग्रीगेट, क्या उसको बोलते हैं, मान लिया या कंफर्म कर दिया कि आपकी लैब बहुत कमाल चल रही है या उस प्रोफेसर का नाम अच्छा खासा है। तो इसी वजह से जिनके पास ज़्यादा फंड्स होते हैं उनके पास रिसर्च भी कमाल की हो रही होती है। समझ रही है ना बात जो मैं समझाना चाह रहा हूँ? That's good. अब आगे चलते हैं जनाब, हमारे पास आ, कौन कौन सी मेजर्स कहाँ कहाँ पे मिल सकती हैं। तो मैंने कुछ वेबसाइट्स आपको बताई हैं, कुछ रिसोर्सेज बता रहा हूँ जहाँ पे आप चेक कर सकते हैं कौन सा साइंसदान कितना बड़ा है। से फॉर एग्जांपल आप जर्नल की वेबसाइट पे जा सकते हैं। जर्नल्स क्या होते हैं? पब्लिकेशंस के हाउस होते हैं, जैसे नेचर की एक पब्लिकेशन हाउस है और उसका फिर डिफरेंट किस्म के जर्नल्स होते हैं, ठीक है। आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगा जर्नल्स क्या होते हैं। फिर उनकी वेबसाइट्स पे जाके आप पता कर सकते हैं कि उनका impact factor क्या है या उनका साइटेशन स्कोर क्या है। फिर रिसर्चर्स वेबसाइट पे जाके आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा रिसर्चर्स अपनी वेबसाइट भी बनाते हैं और वहाँ पे अपने सारे के सारे पेपर्स पब्लिश करते हैं, या डिफरेंट यूनिवर्सिटी की वेबसाइट्स पे रिसर्चर की प्रोफाइल जो है वो पब्लिश की जाती है। फिर टॉप रिसाइटेड रिसर्च प्रोग्राम्स के अंदर दुनिया में साइंटिस्ट को डिफरेंट रैंकिंग दी जाती है based on their research program, citation score, impact factor और एक फील्ड के अंदर कितने लोगों ने उनकी रिसर्च को सराहा है। और अल्हम्दुलिल्लाह pakistan के काफ़ी साइंसदान जो हैं वो हाईली साइटेड रिसर्चर जो हैं वो 2021, 22 और 23 में रहे हैं। आने वाले दिनों में उनका भी तज़किरा होगा और I am planning के उनके साथ हम कुछ डिस्कशन भी करें। And then you can also search their research scholar profiles, खासतौर पे research gate, Google Scholar, ORCIDs या there are many other websites जहाँ पे, अ, वो आप जाके उनकी प्रोफाइल्स देख सकते हैं। अब Google Scholar और रिसर्च गेट, इन दोनों पे हर साइंसदान की प्रोफाइल होना ज़रूरी है। The third one is ORCID. अच्छा, यहाँ पे एक स्पेलिंग मिस्टेक है, ऑर्किड होता है O R C I D, not orchid. तो ये आपने कमेंट सेक्शन में लिखना है जो लोग खास तौर पे इस कोर्स में इनरोल हैं कि इस एक लेक्चर के अंदर कौन सी मिस्टेक है और उसकी टाइम स्टैम्प क्या थी। ये हम क्यों कर रहे हैं, इसकी रीज़न ये है कि आप लोग गौर से सुन भी रहे हैं या सिर्फ स्किप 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 कर रहे हैं। That is a kind of metric to actually check कि कौन इस लेक्चर को सही तरीके से सुनता है और कौन स्किप करके देखता है। समझ आ गई है? अब आपकी असाइनमेंट आज की एक और ये है कि आपने रिसर्च गेट वेबसाइट पे जाके उसकी प्रोफाइल बनानी है एंड then आपने Google Scholar की भी अपनी प्रोफाइल बना के वेरीफाई करना है। ये दो प्रोफाइल्स आपने ज़रूर बनानी है। आप किसी भी फील्ड में Scientific Writing के अंदर आप कदम रख रहे हैं तो आपको ये दो प्रोफाइल्स बनाना ज़रूरी है। तीसरी प्रोफाइल आपकी ऑर्किड की होनी चाहिए which you can prepare now, और फिर जब आपको कोई पेपर पब्लिश होगा you can actually attach to, uh, that profile directly from journals website. तो कैसे करना है वो इंशाल्लाह आने वाले दिनों के अंदर आपको बड़ी डिटेल में बताया जाएगा। अब जब भी आप इन सारी जगहों पे जाते हैं, जर्नल वेबसाइट पे जाते हैं, रिसर्चर वेबसाइट पे जाते हैं, यूनिवर्सिटी वेबसाइट पे जाते हैं या टॉप साइटेड रिसर्चर्स की प्रोफाइल्स देखते हैं, then at that point you need to know कि कीवर्ड्स बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। कीवर्ड्स क्या होते हैं कि आप फॉर एग्जांपल किसी रिसर्च, अ, किसी फील्ड के अंदर रिसर्च कर रहे हैं और आपका कीवर्ड है प्लांट science, या आपका कीवर्ड है मेडिकल science, या आपका कीवर्ड है ह्यूमन पैथोजेंस, या आपका कीवर्ड है, अ, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस या डेटा science. तो आप इस तरह के कीवर्ड्स को यूज करके डिफरेंट स्कॉलर्स की प्रोफाइल्स को सर्च आउट कर सकते हैं और पेपर्स को भी। So keywords are very important और कीवर्ड्स की बेस पे आप अंदाज़ा लगा सकते हैं कि किस तरीके से कीवर्ड्स ज़रूरी होते हैं। अब कीवर्ड के ऊपर प्रॉपर हमने लेक्चर जो है ऑलरेडी दिया हुआ है और इस एक कोर्स से पहले हमने वो प्रॉपर दो से ढाई घंटे की एक वर्कशॉप कंडक्ट करवाई थी जहां पे हमने कीवर्ड्स के ऊपर बहुत ज़्यादा बहस भी की थी और कीवर्ड्स को अच्छे तरीके से यूज़ करके डेटाबेस में से पेपर्स भी निकाले थे। तो मेरी आपसे रिक्वेस्ट है, डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दिया हुआ है उस पूरी एक वर्कशॉप का और ऊपर टॉप लेफ्ट साइड पे भी आपको आई बटन के अंदर वो लिंक नजर आ जाएगा। प्लीज उस पे जाके आप ज़रूर उस एक वीडियो को देखें and write down in the comment section के आपके फील्ड के पांच इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स कौन-कौन से हैं। वन टू थ्री फोर फाइव, पांच इंपॉर्टेंट कीवर्ड्स आपके फील्ड के कौन-कौन से हैं। मैं अपने फील्ड के बता देता हूं आपको। पहला है प्लांट science, दूसरा माइक्रोबायोलॉजी, तीसरा डेटा science, चौथा मशीन लर्निंग, पांचवा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। तो ये मेरे पांच कीवर्ड्स हैं जिन पे मैं काम कर रहा हूं। ओके, अब एक इंपॉर्टेंट चीज़ यह है, जब आप कीवर्ड सर्च करते हैं तो आप Google Scholar की प्रोफाइल पे जाते हैं और Google Scholar की प्रोफाइल पे जाने के बाद आप साइटेशन स्कोर देखते हैं। से फॉर एग्जांपल माइक्रोबायोलॉजी के अंदर प्लांट माइक्रोबायोलॉजी या सॉइल माइक्रोबायोलॉजी में ये एक ऐसा नाम है बर्नार्ड आर ग्लिक, जो एक मशहूर साइंसदान है, ठीक है। अब इनका साइंसदान मशहूर होने का मेन प्लान क्या है, हमने किस तरीके से ये फाइंड आउट किया, तो बेहतर ये होगा कि मैं अपने फील्ड के कीवर्ड जैसे soil microbiology, plant microbiology, specific keywords को मैं Google Scholar में लिखूं तो मेरे सामने जितनी भी प्रोफाइल्स आएंगी उसमें से जिनका सबसे ज़्यादा साइटेशन स्कोर है, दिस इज साइटेशंस, यानी कि इकसठ हज़ार एक सौ सतासी दफ़ा लोगों ने इन्हें साइट किया है और साइट करने के बाद ये जो नंबर है it's it's kind of highly recognised in my field. अगर ये सी एस या कोई और फील्ड होता तो वहाँ पे ये नंबर ज़्यादा भी हो सकता था, थाउजेंड्स में भी, इवन के लैक्स में भी चले जाते हैं, या आप कह सकते हैं हंड्रेड थाउजेंड से भी क्रॉस कर जाते हैं। और अगर आप गौर करें, h-index भी होता है और i10-index भी होता है। i10-index ये होता है कि इन जितने भी इन्होंने पेपर पब्लिश किए हैं उनमें से कितने पेपर्स जो हैं वो दस साइटेशन से ज़्यादा हैं, ठीक है। सो ये हमारे पास कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं और ये मैट्रिक आपको Google Scholar की प्रोफाइल के राइट साइड पे मिल जाता है और आप उन साइंटिस्ट को फॉलो भी कर सकते हैं। अब आपका टास्क ये होगा कि आपने क्या करना है, आपने h-index और i10-index की बेस पे, या आप कह सकते हैं कि साइटेशन की, ये तीन चीज़ों के बेस पे अपने फील्ड के बेस्ट साइंटिस्ट को फाइंड आउट करना है। और बेस्ट साइंटिस्ट या बेस्ट रिसर्चर आप अपने फील्ड के कैसे फाइंड आउट कर सकते हैं, आपने कीवर्ड्स यूज करने हैं, Google Scholar में जाना है, वहां पे लिखने, and then you can find out those people. और ऑब्वियसली ये सारा का सारा प्लान मैं आपको नेक्स्ट डे में बताने भी वाला हूँ। अब आपने खुद से मेहनत पहले करनी है, then I will show you कि Google Scholar में आप कैसे फाइंड आउट करते हैं। ऑब्वियसली जो मैंने आपको लिंक दिया हुआ है, अ, अपनी वर्कशॉप का या मास्टर क्लास का, you can also learn from there. और ये आप प्रैक्टिस करेंगे तो इस कोर्स में ज़्यादा सीखेंगे। यहाँ तक क्लियर हो गया जी? ओके, अब आप गौर करें कि यहाँ पे i10 और h-index के बारे में थोड़ी सी इंफॉर्मेशन लेते हैं। The h-index reflects both the number of publication and the number of citation per publication, ठीक है। h-index क्या होता है? ये बेसिकली नंबर ऑफ पब्लिकेशन और नंबर ऑफ साइटेशंस पर पब्लिकेशन कितनी है। For example, a scientist with an h-index of 20 has 20 papers cited at least 20 times, ठीक है। अब यहाँ पे h-index है 107, तो इसका मतलब है इनके 107 पेपर्स ऐसे हैं जो 107 दफा साइट हुए हैं, ठीक है। और इनके 290 पेपर ऐसे हैं जो कम से कम 10 दफा साइट हुए हैं। तो i10 और h-index ये दो इंपॉर्टेंट पैरामीटर होते हैं। The i10-index is the number of articles with at least 10 citations. अगर h-index किसी का 20 है तो इसका मतलब है कि उनकी 20 पेपर्स की 20 साइटेशंस हैं। अगर h-index 107 है इसका मतलब है कि इनके 107 पेपर्स के 107 साइटेशंस हैं।
अगर i10-index 290 है, इसका मतलब ये हुआ कि 290 पेपर्स का मोर देन 10 साइटेशन स्कोर है, ठीक है। सो ये दो जो चीजें हैं ये आपको माइंड में रखनी है। साइटेशन क्या होती है अब उसकी बात करते हैं। जैसे मैं कोई पेपर लिखता हूँ या मैं कोई रिपोर्ट लिखता हूँ और मैं एक बात करता हूँ कि दुनिया की पॉपुलेशन 2050 के अंदर 9 बिलियन क्रॉस कर जाएगी, ये मैंने बात तो लिख दी, लेकिन किसी साइंसदान ने डेटा को एनालाइज करके ह्यूमन पॉपुलेशन को प्रिडिक्ट किया होगा using some kind of tools या उनका प्रॉपर इस पे रिसर्च एक्सपेरिमेंट होगा। तो जब उन्होंने वो रिसर्च एक्सपेरिमेंट करके एक पेपर में या एक मुकाले के अंदर पेश कर दिया, पब्लिश कर दिया, तो मैं जब ये बात करूंगा ना कि 2050 में 9 बिलियन पॉपुलेशन हो जाएगी दुनिया की, तो मैं साथ में एंड पे एक रेफरेंस दूंगा और वो रेफरेंस दूंगा उस पेपर का जो किसी साइंसदान ने पब्लिश किया है, ठीक है, कि उन्होंने ये पब्लिश किया है, ये रहा उनका reference. This is called citation, citing someone. Citing क्या होता है कि आप कोई चीज लिख रहे हैं और उसका प्रूफ दे रहे हैं दलाइल और सबूतों के बिना पे कि फलां बंदे ने इस पे रिसर्च किया है, और जो जितनी दफा साइट करता है उतनी दफा वो पेपर्स की साइटेशन बढ़ती जाती है, और ये साइटेशन स्कोर वही स्कोर है। अब दोबारा वापस चलते हैं, अब देखिएगा यहाँ पे इकसठ हजार एक सौ सतासी दफा ये वाला, ये वाले साइंटिस्ट को लोगों ने साइट किया है, इकसठ हजार एक सौ सतासी दफा। एक साइंटिस्ट की लाइफ टाइम इसमें गुजर जाती है सिर्फ थाउजेंड्स ऑफ साइटेशन लेने के लिए, ठीक है। अब आपने क्या करना है, अपने फील्ड के टॉप नॉच के साइंटिस्ट ढूंढने, मैं फिर से रिपीट कर रहा हूं, 5 कम से कम ढूंढें जिनकी साइटेशन अच्छी खासी हो। ओके, असाइनमेंट ये है, find big names in your field और सब्जेक्ट एरिया। जैसे आप इसको फाइंड कर लेंगे तो आपके लिए ये आसान हो जाएगा। चलें एक छोटी सी एग्जांपल मैं आपको बता देता हूं और इसको इकट्ठे हम देखते हैं कि किस तरीके से आप फाइंड आउट कर सकते हैं किसी भी साइंसदान को या किसी भी रिसर्चर को, वो किस तरीके से इस तरह के फील्ड के अंदर जंप इन करते हैं and how you can find their profiles via Google Scholar. यहां तक आपको क्लियर हो गया। तो अब हम Google Scholar पे जाने वाले हैं और ट्यूटोरियल बेस्ड देखेंगे तरीके से कि किस तरह आप बड़े नामों को फाइंड आउट कर सकते हैं यूजिंग सम कीवर्ड्स, ठीक है। कीवर्ड्स क्या होते हैं इनके बारे में बाद में बात की जाएगी, but for now I will show you कि किस तरीके से Google Scholar को मैं यूज करूंगा to find the big names in my field, और आप इसको अपने फील्ड के अंदर रेप्लिकेट कर सकते हैं। तैयार हैं आप? चले let's jump into the screen. तो जनाबे वाली सबसे पहले आपने गूगल पे जाना है और यहां पे जाके लिखना है Google Scholar. Google Scholar क्या है? ये सर्च इंजन है based on the research papers, publications या कोई भी थीसिस वगैरह या जितने भी डॉक्यूमेंट्स होते हैं, स्कॉलर डॉक्यूमेंट्स होते हैं, वो सारे के सारे Google Scholar के अंदर, अ, समाये जाते हैं। आप गूगल पे अगर डायरेक्टली सर्च करेंगे तो आपको पेपर्स नजर नहीं आएंगे, बट अगर Google Scholar पे सर्च करेंगे तो सारे के सारे पेपर्स और बाकी चीजें आपके सामने नजर आ जाएंगी। और अगर आप इस, इस पूरी वेबसाइट को देखें तो यहाँ पे साइटेशन लिखा है, प्रोफाइल्स लिखी है, सर्च हेल्प लिखा है, अबाउट एंड मैट्रिक्स। तो मैं राइट क्लिक ओपन कर लेता हूँ मैट्रिक्स को, यहाँ से साइटेशन को, प्रोफाइल्स को, सर्च हेल्प को कोई अभी जरूरत नहीं है, but I can also do that, और यहाँ से Google Scholar को।
तो ये मैंने पांच टैब्स अपने पास ओपन कर ली हैं, ठीक है। नाउ Google Scholar के ऊपर जब भी आप काम करते हैं, मैं थोड़ा सा जूम इन करता हूँ, यहाँ पे जाने के बाद आप अपने आप को भी फाइंड आउट कर सकते हैं या अपनी माई प्रोफाइल पे जाके अपनी प्रोफाइल भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। तो माई प्रोफाइल पे जाने के बाद अपनी प्रोफाइल आप क्रिएट कर सकते हैं, साइन इन कर सकते हैं अपने जीमेल अकाउंट के साथ, and then you can create your profile. जैसे मैं यहाँ पे मोहम्मद अम्मार तुफैल लिखता हूँ and you will see my profile here. यहाँ पे मैं क्लिक करता हूँ और ये मेरी साइटेशंस है। मेरी 790 दफ़ा लोगों ने मुझे साइट किया। मेरे 13 पेपर ऐसे हैं जिनका 13 साइटेशन स्कोर है और आई टेन मेरे 14 पेपर ऐसे हैं जिनके एटलीस्ट 10 साइटेशन है। और मेरा हाईली साइटेड पेपर जो है यहाँ पे आप देखें उनके दो सौ उनतीस दफ़ा लोगों ने साइट किया है, निन्यानवे दफ़ा, उनासी दफ़ा, और ये साइटेशन की बेस पे नीचे को पेपर जा रहे हैं। अगर मैं ईयर वाइज देखूं तो यहाँ पे 2023 से मेरे पेपर्स नीचे की तरफ जाएंगे। और अगर मैं यहाँ पे क्लिक करूँ शो मोर पे तो अभी तक मेरी 22 पब्लिकेशंस हो चुकी हैं, स्टार्टिंग फ्रॉम अगर आप यहाँ पे देखें 2021 से ऑनवर्ड्स, ठीक है। और अगर यहाँ पे आप देखें 2019 में मेरा थीसिस गया एंड देन 21, 22, 23, 24, 25 टोटल मेरे पेपर्स ये यहाँ पे मौजूद हैं। So this is how you can find a scientist, like जैसे अभी मैंने अपने आप को फाइंड किया। और दूसरी चीज़ ये है कि आप Google Scholar पे दोबारा जाएं, यहाँ पे जाने के बाद आप अपना फील्ड लिख सकते हैं। मैं कोटेशन मार्क पे यहाँ पे लिखता हूँ सॉइल माइक्रोबायोलॉजी। जैसे मैंने यहाँ पे सॉइल माइक्रोबायोलॉजी लिखा, नाउ यू कैन सी कि मेरे पास लेफ्ट साइड पे टोटल एनी टाइम जितने भी मेरे पास पेपर्स हैं वो सारे के सारे आ गए हैं। और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपके पास 74,700 पेपर हैं जिनमें सॉइल माइक्रोबायोलॉजी यूज किया जाता है, ठीक है। आप सॉर्ट बाय रेलेवेंस भी कर सकते हैं, सॉर्ट बाय डेट भी कर सकते हैं, सॉर्ट बाय रिव्यू आर्टिकल्स भी कर सकते हैं, and you can also do something differently. अब यहाँ पे अगर आप गौर करें तो हमारे पास ये 7878 दफा एक पेपर साइट हुआ है, ठीक है, and then I have some other papers as well, ठीक है। सो यहाँ पे soil microbiology, biochemistry, principles, application, so on so forth. अगर मैं यहाँ पे एक और फील्ड लिखूं, प्लांट ग्रोथ प्रमोटिंग बैक्टीरिया, अगर मैं ये लिखता हूं तो यहाँ पे आप चेक करें कि जैसे मैंने ये नाम लिखा है तो पहला पेपर मेरे पास आया जो बहुत रेलिवेंट है, तैंतीस सौ आठ, three thousand three hundred zero eight citation है इसकी। और मैं जैसे ही इस पेपर पे क्लिक करता हूँ यू विल सी कि इस तरीके से ये पेपर ओपन हो जाएगा। But the important thing is यहाँ पे अंडरलाइन एक साइंटिस्ट का नाम आया बी आर ग्लिक, तो मैंने जैसे इन पे क्लिक किया नाउ आई विल सी कि इनकी छिहत्तर हजार जीरो चौदह साइटेशन है। जब मैंने स्लाइड बनाई थी तो इनकी तकरीबन जितनी मैंने आपको पहले साइटेशन बताया था उतनी थी, but now it's been increase to छिहत्तर हजार साइटेशन। और इनके 117 पेपर ऐसे हैं जिनका 117 दफा साइटेशन है, वहां पे 107 थे और यहाँ पे 319 है। And this is how you can find कि ये मेरे फील्ड के एक अच्छे साइंटिस्ट हैं, इवन दो ये अभी मेरे ख्याल से रिटायर होने वाले हैं या हो चुके हैं and still working as a, uh, emeritus professor. और अगर आप चेक करें इनके अलावा और भी लोग हैं, जैसे मैं यहाँ पे अगर क्लिक करूँ तो 976 साइटेशन वाले, इनकी उनतीस सौ तिरसठ साइटेशन है, but then there are many other people. So you have to find out कि इनके रिलेटेड साइंसदान, जैसे ये 21,560 लोग इनकी हैं citations, and then you have different other people like this one छियासठ सौ सत्तावन सतावन।
और इसी तरीके से बाकी साइंसदान भी हैं। बट अगर आप इसी फील्ड को यहाँ से कुछ और लिखना चाहें, जैसे मैं यहाँ पे लिखता हूँ आर्किया, और आर्किया के अंदर ये 327 और सो ऑन सो फोर्थ आपके पास साइटेड बाय साइटेड बाय नीचे को पेपर जा रहे हैं, ठीक है। What I can do is मैं यहाँ पे आ, इन पे क्लिक करता हूँ, these are twelve thousand something, ठीक है। सो, मुझे इस तरीके से फाइंड आउट करना है मेरे फील्ड के टॉप नॉच के साइंसदान कौन कौन से हैं, और सबसे बेहतर तरीका ये कि साइटेड बाय कितने लोगों ने इसको साइट किया हुआ है। अगर आप रिव्यू आर्टिकल्स भी ऐड करेंगे, सिंपली रिव्यू आर्टिकल्स ऐड करेंगे, तो वहां पे भी आप साइटेशंस देख सकते हैं। यूजुअली होता क्या है कि जितना पुराना पेपर होता है उतनी ज़्यादा उनकी साइटेशन होती है। अगर मैं इनको सॉर्ट बाय डेट कर लूँ, नाउ यू विल सी कि आपके पास वन डे अगो जो आया, ज़ाहिर बात है इसको साइट किसने करना है, तो जितना पुराना पेपर है वो उतनी ज़्यादा दफ़ा साइट किया जाता है। तो मैं यहाँ पे अगर कस्टम रेंज लिखूँ 2000 से 2010 तक जो पेपर्स आए हैं सिर्फ वही, तो नाउ यू विल सी कि आपके पास जो आर्टिकल्स आएंगे वो ज़्यादा दफ़ा साइटेड हैं। अच्छा जी, ये तो हो गया साइटेशन। इसके अलावा यहाँ पे टॉप पब्लिकेशन के मैट्रिक्स भी हैं कि सबसे बड़ा जो जर्नल है वो नेचर का है, कि इसके चार सौ सड़सठ ऐसे पेपर हैं जिनका एच फाइव इंडेक्स जो है ये डिफरेंट मैट्रिक होता है, this is not H ten index, इसके बारे में हम बाद में बात करेंगे। तो यहाँ पे चार सौ सड़सठ इसका एच फाइव इंडेक्स है, H five median seven zero seven है, और सो ऑन सो फोर्थ बाकी जर्नल्स इस तरीके से आ रहे हैं। तो ये टॉप के जर्नल्स हैं और ये टॉप की फंडिंग एजेंसीज हैं based on the Google Scholar. ये मैट्रिक यहाँ पे दिए हुए हैं, यहाँ पे आप देख सकते हैं। फिर यहाँ पे आप अपनी प्रोफाइल क्रिएट कर सकते हैं, don't want to create that profile. और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि डिफरेंट किस्म की सर्च हेल्प भी है, ये आपको बताते हैं कि आप किस तरीके से सर्च कर सकते हैं गूगल को। तो I am not going into the details of Google Scholar को सर्च कैसे करना है, but I can only tell you कि आप कीवर्ड्स को यूज़ करके किसी साइंसदान को कैसे लेके आ सकते हैं। यहाँ पे एक और नाम लिखता हूँ मैं, ए आई लिखता हूँ, तो आप यहाँ पे देखें कि हमारे पास आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, यहाँ पे लिखने के बाद ये मेरे पास ये वाला जो आर्टिकल है सामने आया दस हज़ार इक्यावन, दस सौ इक्यावन, सत्रह सौ तिरानवे, पैंतालीस सौ सत्ताईस, क्योंकि मैंने कस्टम रेंज लगाई हुई है, मैं एनी टाइम पे क्लिक करता हूँ तो ये बारह सौ, सत्ताईस सौ, और यहाँ पे अगर मैं देखूँ तो मेरे पास साइटेड बाय ये है सत्ताईस सौ, और यहाँ पे जाके मैं डिफरेंट साइंसदानों को देख सकता हूँ, ठीक है। और कुछ यंग भी होंगे, कुछ ओल्ड भी होंगे। सो साइटेशन स्कोर आपको बताता है कि कौन कितना बड़ा प्रोफेसर है और कौन कितना अभी यंग प्रोफेसर है और कौन साइंसदान अभी बिल्कुल इनिशियल फील्ड्स के अंदर है और कौन अभी यंग रिसर्चर है, कौन थोड़ा सा मिडिल एज, मैं रिसर्च की बात कर रहा हूँ, not on the other side, तो गुस्सा ना कीजिएगा, और किन पेपर्स की ज़्यादा साइटेशन है। अब एक बात यहाँ पे याद रखें, पेपर लिखने का मेन मकसद होता है ज़्यादा साइटेशन लेना। अच्छे जर्नल के अंदर पब्लिश करेंगे तो ज़्यादा लोग उसे रीड करते हैं और लोगों ने सब्सक्रिप्शंस ली होती है तो अच्छी उनकी साइटेशंस आती हैं, जैसे मैंने आपको नेचर और बाकी जर्नल्स का बताया। And then you have different kind of information जो आप देते हैं, अगर उसका सोशल इम्पैक्ट ज़्यादा है तो वो बूम करेगी, ठीक है। इसी तरीके से हमारा एक पेपर है जिसकी अभी मैं आपको एग्जांपल दोबारा देने वाला हूँ। उस पेपर को अच्छा खासा डाउनलोड किया गया and we got an award from that journal कि आपके पेपर को सबसे ज़्यादा डाउनलोड किया गया, टॉप टेन ऐसे पेपर्स के अंदर आता है जो सबसे ज़्यादा इस साल में डाउनलोड हुए हैं। तो मैं आपको वो दिखाता हूँ वो पेपर कौन सा था। अगर आप यहाँ पे गौर करें, मैं यहाँ पे जाता हूँ जी मोहम्मद अम्मार तुफैल, अपनी प्रोफाइल पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पे हमारे पास ईयर वाइज चले जाते हैं, मीडिएशन ऑफ गैसियस एमिशन, मैं इस पर क्लिक करता हूँ, this one and there was this paper. ये है जी हमारा paper, endophytic bacteria perform better than endophytic fungi. तो मैंने जब ये पेपर पब्लिश किया here on the journal website, तो मेरा जो जर्नल था जिसमें पब्लिश किया दैट इज फिजियोलॉजी प्लांटेरम, मैं इस पर क्लिक करता हूँ और ये जर्नल का मेरे पास डिफरेंट इन्फॉर्मेशन आ जाएगी कि कितने लोगों ने इस जर्नल को साइट किया and how it's is going to work. About में जाके जर्नल मैट्रिक्स पे जाऊंगा। मैट्रिक्स पे जाने के बाद यहाँ पे देख सकता हूँ कि 2022 में इसका साइट स्कोर है 9, ठीक है, मतलब ऑन एक पेपर को 9 साइटेशन मिलती है, ठीक है। साइटेशन इंडिकेटर हमारे पास 1.53 है एंड देन इम्पैक्ट फैक्टर इसका 6.4 है इस वक्त। 6.4 इज एन इम्पैक्ट फैक्टर जो कैलकुलेट किया जाता है based on the citation, based on the reach and other matrices. और 6.4 is I would say a good matrix, not very bad, not really good, but in between. So जिनका 0 पॉइंट समथिंग होता है उससे तो 6 बहुत अच्छा है, राइट। तो एक तो ये चीज होगी। दूसरा, जब मैंने पेपर को पब्लिश किया, here you can see in the information कि इसकी 2 साइटेशन है, लेकिन फुल टेक्स्ट व्यूज इस वक्त 5000 से ज्यादा है और इसका अल्टीमेट्रिक स्कोर 65 है। 65 कैसे आया मैं अभी आपको दिखाता हूं कि ये हमारे पास इसकी समरी है। यहाँ पे इतने लोगों ने ट्विटर के ऊपर इसे ट्वीट किया, ठीक है, मेंडली के ऊपर लोगों ने जो रीड किया वो यहाँ पे आ जाएगा। And this is how all researcher output outside from Physiology Plantarum and so on and so forth. अब यहाँ पे आप देख सकते हैं फिजियोलॉजी प्लांटेरम का अटेंशन स्कोर क्या है। एक्स डेमोग्राफिक के बाद mentioned by 1 in news outlet, 78 Twitter ने ट्वीट किया और इसे मेंशन किया, एक फेसबुक पेज पे गया, 8 डायमेंशन की साइटेशन है एंड 49 दफा ये मेंडले पे आया। और यहाँ पे अगर न्यूज में जाके देखा जाए, so here you can see कि ये पेपर को जर्मनी की एक एजेंसी ने न्यूज़ के अंदर भी पब्लिश किया। एक्स पे इतने लोगों ने किया, ये सारे के सारे मेरे पास ट्वीट्स आ रहे हैं जितने लोगों ने इसे ट्वीट किया था। This is how you can see कि कितना बड़ा पेपर ये गया था अल्हम्दुलिल्लाह, और you can see the tweets as well. और यहाँ पे फेसबुक पे एक पेपर ने इस एक पेज ने इसे पोस्ट किया था, and then you can also see the dimension citation कि कहाँ कहाँ पे इस पेपर को लोगों ने साइट किया। अदर देन दैट ये न्यूज़ है आपके सामने और ऑब्वियसली ये जर्मन के अंदर है और इस न्यूज़ की वजह से अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी खासी अल्लाह ताला ने इज्जत दी। और यहाँ पे आप इसको जब ट्रांसलेट करते हैं यू कैन सी कि उन्होंने बाकायदा इस न्यूज़ को जर्मन लाइफ science सोसाइटी के अंदर पब्लिश किया था। And this is how you can actually reach different audience. और believe me, search engine optimization even in research makes you a famous scientist as well. याद रखें, जितना ज़्यादा लोगों के पास आपका research paper जाएगा उतने ज़्यादा लोग आपको लाइक करेंगे। ऑब्वियसली आप भी इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। See you in the next day of scientific writing mentorship program. अपना ख्याल रखें, दुआ में याद रखें एंड अल्लाह हाफिज़।